OneNationOneElection. दरअसल OneNationOneElection का विचार भारतीय राजनीति में एक महत्वपूर्ण मुद्दा बन चुका है। हाल ही में कैबिनेट की बैठक में इस पर चर्चा हुई और इसे सैद्धांतिक रूप से मंजूरी मिल गई है।
आज UnionCabinet में माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने, एनडीए की सरकार ने OneNationOneElection में जो हाई लेवल कमेटी की रिकमेंडेशंस थी उसको एक्सेप्ट किया है।
इसका उद्देश्य देश भर में लोकसभा और राज्य विधानसभा के चुनाव को एक साथ कराना है। यह कदम देश की राजनीति और प्रशासनिक ढांचे में बड़े बदलाव ला सकती है। इसके पक्ष और विपक्ष में कई तरीके के तर्क दिए जा रहे हैं और राजनीतिक दलों की प्रतिक्रियाएं भी अलग अलग हैं। आइए इस पर विस्तार से चर्चा करते हैं। नमस्कार, मेरा नाम सुदीप्त त्रिपाठी है और आप द लोकतंत्र देख रहे हैं। सबसे पहले इस प्रस्ताव के कुछ जो स्पष्ट फायदे हैं वो हम आपको बताते हैं। इन फायदों का जिक्र नरेंद्र मोदी की सरकार भी कर रही है। बकौल सरकार सबसे बड़ा फायदा चुनावी खर्च और संसाधन और समय की बचत का है। हर साल देश के किसी न किसी हिस्से में चुनाव होते रहते हैं जिन पर भारी खर्च होता है। एक साथ चुनाव होने से न केवल चुनाव पर खर्च कम होगा बल्कि प्रशासनिक संसाधनों का भी बेहतर उपयोग किया जा सकेगा। तर्क है कि चुनाव के दौरान बड़ी संख्या में सुरक्षा बल और सरकारी कर्मचारी तैनात होते हैं। बार बार होने वाले चुनाव इस तंत्र पर भारी बोझ डालते हैं। अगर चुनाव एक साथ हों तो इस प्रक्रिया को अधिक कुशलता से अंजाम दिया जा सकेगा। इसके अलावा बार बार चुनाव होने से सरकारें अक्सर चुनावी राजनीति में उलझ जाती हैं, जिससे विकास और नीति निर्माण पर प्रभाव पड़ता है। एक साथ चुनाव से सरकारें दीर्घकालिक नीतियों पर बेहतर ध्यान दे सकेंगी। इसके साथ ही कुछ महत्वपूर्ण चिंताएं भी हैं जो विपक्ष ने साझा की हैं। सबसे बड़ी चिंता है कि एक साथ चुनाव होने से स्थानीय मुद्दों की अनदेखी हो सकती है। दलों का मानना है कि जब लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ होंगे तो राष्ट्रीय और राज्य स्तर के मुद्दे एक दूसरे में घुल मिल सकते हैं। इसका नतीजा यह हो सकता है कि स्थानीय समस्याएं जैसे किसी राज्य में किसानों का संकट हो या बेरोजगारी या अन्य मुद्दे चुनावी बहस में हाशिए पर चली जाएंगी, क्योंकि राष्ट्रीय मुद्दे चुनाव के दौरान ज्यादा महत्वपूर्ण और प्रमुख हो सकते हैं। संवैधानिक और संघीय ढांचों के लिए भी यह विचार एक चुनौती है। यदि किसी राज्य सरकार का कार्यकाल बीच में किन्हीं कारणों से समाप्त हो जाता है तो क्या उस राज्य को बिना चुनी हुई सरकार के छोड़ा जाएगा या फिर पूरे देश में फिर से चुनाव होंगे? यह भी एक मुद्दा है जिस पर तर्क दिए जा रहे हैं। इस तरह के सवाल संवैधानिक जटिलताओं को बढ़ा सकते हैं। राजनीतिक दृष्टिकोण से देखें तो भाजपा जैसे राष्ट्रीय दल इस प्रस्ताव का समर्थन करते नजर आते हैं।
उनका मानना है कि इससे शासन में स्थिरता होगी और चुनावी खर्चों में कमी आएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई मौकों पर OneNationOneElection का समर्थन किया है। उन्होंने हर बार बार यह कहा है कि सरकारें बिना चुनावी दबाव के अपने काम पर ध्यान दे सकेंगी, इसलिए यह बेहद जरूरी है। दूसरी ओर क्षेत्रीय दल इस विचार से सहमत नहीं है। तृणमूल कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, डीएमके जैसे प्रमुख दलों को लगता है कि इससे उनके मुद्दे दब सकते हैं और राष्ट्रीय राजनीति हावी हो सकती है। उनके अनुसार इससे संघीय ढांचे को भी नुकसान पहुंच सकता है और राज्यों की स्वायत्तता खतरे में पड़ सकती है। जनता की बात करें तो जनता के नजरिए से भी यह मुद्दा काफी महत्वपूर्ण है और इस पे लोग अलग-अलग तर्क दे रहे हैं। कुछ लोग इसके सकारात्मक पहलू पे बात कर रहे हैं तो वहीं कुछ लोगों का मानना है कि इससे देश में एक नकारात्मक माहौल तैयार होगा और संघीय ढांचे पे असर पड़ेगा। सबसे पहले सकारात्मक पहलू पे बात करते हैं। एक साथ चुनाव होने से बार-बार चुनावी प्रक्रियाओं से गुजरने की जरूरत नहीं पड़ेगी और जनता को बार-बार वोट देने जाना नहीं पड़ेगा और इससे बेहद बहुत राहत मिलेगी। इससे सरकारी कामकाज में स्थिरता आएगी और विकास कार्यों पर अधिक ध्यान दिया जा सकेगा। वहीं दूसरी ओर अगर राष्ट्रीय और स्थानीय मुद्दों का सही संतुलन नहीं बन पाया तो जनता के स्थानीय हितों को भी नुकसान पहुंच सकता है। बहुत से बुद्धिजीवी यह तर्क भी दे रहे हैं। क्षेत्रीय समस्याएं अगर अनदेखी रह जाती हैं, मतलब बुद्धिजीवियों का मानना है कि क्षेत्रीय समस्याएं अगर अनदेखी रह जाएंगी तो इसका असर आम लोगों पर भी पड़ सकता है। बात करें तो OneNationOneElection एक ऐसा विचार है जो भारतीय चुनावी प्रणाली को पूरी तरह बदल सकता है। इसके समर्थक जहां इसे प्रशासनिक स्थिरता और खर्चों की कटौती के रूप में देखते हैं, जबकि विपक्षी और विरोधी इसे संवैधानिक और संघीय ढांचे के लिए चुनौती मानते हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि जनता और राजनीतिक दल इस बदलाव को किस तरह स्वीकार करते हैं और क्या यह भारतीय लोकतंत्र को एक नई दिशा देने में सफल होगा। आपकी इस पर क्या राय है, हमें जरूर साझा करें। बहुत बहुत धन्यवाद।